हेलो गाइस, उड़ी पतंग क्लासेस में आपका स्वागत है। I hope you all are preparing for your JCA exam very sincerely. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है jca पेपर, जो कि हमारी सुप्रीम कोर्ट कंडक्ट कराने वाली है 26 से 27 सितंबर। उसमें english अटेम्प्ट कैसे करनी है। जी हाँ, english paper जिसमें 50 क्वेश्चंस आने हैं और सबसे ज़्यादा वेटेज है jca में english की, उसको अटेम्प्ट कैसे करना है, क्योंकि हम सबको हर कोई ये बता रहा है कि इसमें ये पढ़ना है, ये वाला इडियम इंपॉर्टेंट है, ये वाला सिनोनिम इंपॉर्टेंट है, बट हमें कोई भी इतनी सारी नॉलेज का एग्जीक्यूशन नहीं बता रहा। क्योंकि अब जो नेक्स्ट फ्यू डेज होंगे इसमें एग्जीक्यूशन सबसे इंपॉर्टेंट होगा, चाहे वो आप मॉक टेस्ट देंगे, चाहे वो jca का एक्चुअल एग्जाम देंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे time management for attempting English paper, और जो मैंने आपको 60 मिनट्स का टाइम फ्रेम दिया है english के लिए, उसमें आपको कैसे english अटेम्प्ट करनी है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इसका मेन पार्ट जो है how to attempt JCA paper strategy, वो ज़रूर देखें, जिसमें मैंने एक कंसोलिडेटेड फॉर्म में बताया है कि 2 आवर्स जो कि आपका एक्चुअल टाइम है इस पेपर को अटेम्प्ट करने का, उसको कैसे मैनेज करना है और किस पोर्शन में कितना टाइम लगाना है, वो मैंने उस पूरी वीडियो में बता रखा है। तो वीडियो को ज़रूर देखिए। और ये सब वीडियो देखने से क्या होगा कि आपका एक प्लस पॉइंट ये होगा कि आपको पहले से पता होगा कि यार मुझे ये चीज़ें ऐसे ऐसे अटेम्प्ट करनी है, एक पहले से आपका टाइम फ्रेम डिसाइड हो जाएगा। और टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। अब हम डिस्कस करते हैं english paper जिसमें आने हैं आपके 50 क्वेश्चंस, इसको अटेम्प्ट कैसे करना है। अब इसमें सबसे पहले समझते हैं कि english में आएगा क्या क्या। english में जनरली आएगा phrases and idioms, one word substitution, sentence correction, error spotting, fill in the blanks, spelling correction, reading comprehension, synonym and antonyms, active passive, sentence rearrangement, sentence improvement और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच इसमें नहीं लिखा, लेकिन वो भी आ सकता है। ये सब जनरल है क्योंकि एज सच तो कोई स्पेसिफाइड सिलेबस होता नहीं english का, बट ये सब जनरल चीज़ें होती हैं जो कि आती हैं जनरली english paper में। तो इन सारे ऑप्शंस में सबसे पहले आपने अटेम्प्ट करना है वोकेबलरी पोर्शन। जी हाँ, वोकेबलरी पोर्शन आपको सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। अब लोग पूछेंगे वोकेबलरी पोर्शन में क्या क्या आता है। इसमें आता है phrases and idioms, one word substitution, synonym and antonyms. अब ये जो सारे ऑप्शंस मैंने आपको चार ऑप्शंस बताए हैं, इनको आपको मैक्स टू मैक्स करना है 10 मिनट के अंदर। 10 मिनट के अंदर इतनी जल्दी करने का ये फ़ायदा होगा कि आपको आगे वाले आने वाले क्वेश्चन जो टाइम टेकिंग होते हैं उनके लिए टाइम बचेगा। और ये क्या है, क्वेश्चंस ऐसे होते हैं येस और नो वाले, अगर आपको आता है तो आता है, नहीं आता तो आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता। और एक और चीज़, कभी भी वेग अटेम्प्ट मत कीजिए कि मतलब कुछ भी हो आपको अटेम्प्ट ही करना, अगर नहीं आता तो आप स्किप ज़रूर करिए, क्योंकि 100% स्कोर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं होता किसी का। अब वो थ्री अटेम्प्ट करने के बाद आपको अटेम्प्ट करने हैं fill in the blanks, error spotting, स्पेलिंग करेक्शन और सबसे लास्ट में आपको अटेम्प्ट करना है क्लोज टेस्ट। अब ये वाले क्वेश्चंस जो हैं आपके अराउंड 15 टू 20 क्वेश्चंस होते हैं और ये आपको 10 मिनट्स के अंदर करने हैं। 10 मिनट से ज़्यादा एक नहीं लेना, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा लेंगे तो आपके आने वाले क्वेश्चंस जो कि होंगे direct indirect, active passive, sentence improvement, sentence rearrangement, unseen passages, ये वाला टाइम, ये क्वेश्चंस जो कि टाइम टेकिंग है, ये जनरली आपको दिमाग पे जोर डलवाएंगे कि इसको ऐसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसको ऐसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको बताए हैं एट प्रेजेंट, उसको 10 मिनट के अंदर कीजिए, 15 टू 20 क्वेश्चंस के अराउंड होंगे और अभी तक अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपके 23 टू 20 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर चुके होंगे। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं नेक्स्ट 27 क्वेश्चंस जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं और इन्हीं क्वेश्चंस को आपको सबसे लास्ट में करना होता है। अब ये सबसे लास्ट में करे जाने वाले क्वेश्चंस, सबसे लास्ट में आपको जो करना है वो है अनसीन पैसेजेस और सेंटेंस रीअरेंजमेंट। अब सेंटेंस रीअरेंजमेंट क्या होता है, एक याद है जो एसएससी में जब आप कभी अगर आपने दिया हो पी क्यू आर एस फॉर्म होता है, पी या फिर उसमें हैज़ लिख देंगे, फिर इसमें आई लिख देंगे, फिर इसमें प्ले लिख देंगे, फिर क्रिकेट। अब ये पी क्यू आर एस की फॉर्म होती है, इनको कहते हैं सेंटेंस रीअरेंजमेंट। अब ये सेंटेंस रीअरेंजमेंट सबसे लास्ट में और फिर उसके बाद होगा आपका अनसीन पैसेजेस, जिसको हम कॉम्प्रिहेंशन भी कहते हैं, अपठित गद्यांश, क्योंकि उसमें आपको पूरा पैरा पढ़ना होता है। कई बार एक एक बार में नहीं समझ आएगा तो आपको दूसरी तीसरी बार भी पढ़ना पड़ेगा और ये होगा टाइम टेकिंग। तो टाइम टेकिंग है तो कभी भी गलती से शुरुआत अनसीन पैसेजेस से मत कीजिएगा, अदरवाइज आपका ये टाइम सारा खींच लेगा और जो आपका क्रूशियल टाइम है जिसको आप idiom and phrases one word substitution में इस्तेमाल कर सकते थे, ये सारा वेस्ट हो जाएगा और टाइम मैनेज नहीं कर पाएंगे और एंड, एंड में हेजिटेट होके अच्छा खासा पेपर खराब कर आएंगे। ऑलराइट गाइज, ये थी आज की वीडियो english पे, जिसमें आपने 50 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने सीखे, जिसमें आपको idiom phrases, one word substitution और एंटोनिम सिनोनिम्स आपको 10 मिनट्स में करने हैं और नेक्स्ट करने हैं fill in the blanks, error spotting, spelling correction और सबसे लास्ट में क्लोज टेस्ट, ये भी आपको 10 मिनट्स में करना है। अब नेक्स्ट जो आपके 40 मिनट्स होंगे, इस ये सबसे क्रूशियल होंगे और सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग यही होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एक्टिव पैसिव और सेंटेंस इंप्रूवमेंट और सेंटेंस रीअरेंजमेंट और अनसीन पैसेजेस, ये आपको करना है लास्ट 40 मिनट्स में, वो भी english पोर्शन के। याद रखिएगा english पोर्शन के। और अगर आपको ये पूरी वीडियो समझनी है तो आप इसका फर्स्ट पार्ट ज़रूर देखिए, जो कि है strategy to attempt JCA exam, जिसमें मैंने 22 आवर्स का पूरा एक वीडियो बता रखा है कि 2 आवर्स में कैसे आपको अटेम्प्ट करना है ये पूरा पेपर।
ऑलराइट गाइज, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि लाइक से क्या होगा, ये अब बाकी स्टूडेंट्स तक भी पहुंचेगी और जिनको अभी तक वो गलत फॉर्म में अटेम्प्ट कर रहे हैं वो एक करेक्ट स्ट्रेटेजी बना पाएंगे कि कैसे उनको jca exam में अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं और मेरिट के अंदर आ पाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, मैं जब भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो jca के रिगार्डिंग लाऊंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा। ऑलराइट गाइज, ये था आज का वीडियो। Thank you.